Hello friends, welcome to drawing edutech channel. आज हमारा टॉपिक है how to draw a pentagon using general method. मतलब general method use करके हम लोग कैसे एक Pentagon ड्रॉ कर सकते हैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने एक फाइव सेंटीमीटर लाइन ड्रा कर रहा हूँ। आप लोग फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा और फाइव सेंटीमीटर से कम भी ड्रा कर सकते हैं। यह पॉइंट ए और पॉइंट बी। अभी ए बी का जो डिस्टेंस है मेजर करना है और बी पॉइंट में कंपास को बैठाना है और एक आर्क ड्रा करना है। अभी जो बी पॉइंट है इसी बी पॉइंट से एक परपेंडिकुलर लाइन ऊपर ड्रा करना है। जो परपेंडिकुलर लाइन ये आर्क को इंटरसेक्ट किया, यहाँ पे एक पॉइंट मिला, यह है पॉइंट पी। अभी पॉइंट पी और पॉइंट ए दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करते हैं। अभी ए बी लाइन को बाइसेक्ट करना है, तो बाइसेक्ट करने के लिए जो बी पॉइंट है यहाँ पे कंपास को बैठाना है और ए बी जो लाइन है इसी का आधा से ज़्यादा मेजर करना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। तो कंपास के रेडियस को चेंज नहीं करना है। ए पॉइंट में कंपास को बैठाना है, एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। अभी यहाँ पे एक पॉइंट मिला और यहाँ पे दोनों पॉइंट को मिलाते हैं एक लाइन को आगे ड्रा करते हैं। जो बाइसेक्टिंग लाइन जो ड्रॉ किया ये ए पी लाइन को इंटरसेक्ट किया, यहाँ पे यहाँ पे एक पॉइंट मिला, इसी पॉइंट को फोर मान के चलना होता है। और जो बाइसेक्टिंग लाइन ये आर्क को इंटरसेक्ट किया यहाँ पे, इसी पॉइंट को सिक्स मान के चलना होता है। अभी पॉइंट फाइव को निकलते हैं, तो पॉइंट फाइव को निकलने के लिए ये जो सिक्स और फोर का जो डिस्टेंस है इसी डिस्टेंस को बाइसेक्ट करना है। तो बाइसेक्ट करने के लिए यहाँ पे जो पॉइंट फोर है यहाँ पे कंपास को बैठाना है और फोर और सिक्स का जो डिस्टेंस है इसी का आधा से ज़्यादा मेजर करना है और दोनों तरफ आर्क ड्रा करना है। और कंपास के रेडियस को चेंज नहीं करना है और सिक्स पॉइंट में बैठाना है और दोनों तरफ आर्क ड्रा करना है। और यहाँ पे एक पॉइंट मिला और यहाँ पे एक पॉइंट, दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करते हैं और यहाँ पे एक पॉइंट मिला, यह पॉइंट फाइव। तो हम लोग Pentagon ड्रा कर रहे हैं, तो Pentagon ड्रा करने के लिए जो पॉइंट फाइव और पॉइंट ए दोनों पॉइंट का जो डिस्टेंस है मेजर करना है।
और फाइव पॉइंट में कंपास को बैठाना है और एक सर्कल ड्रॉ करना है। अभी ए बी का डिस्टेंस मेजर करना है और बी पॉइंट में कंपास को बैठाना है और एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ करना है और ए पॉइंट में कंपास को बैठाना है और एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ करना है। अभी देखिए यहाँ पे एक छोटा सा एरर आता है जिसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो मैंने इसी पॉइंट में कंपास को बैठा के एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। देखिए ये आर्क यहाँ पे मैच नहीं कर रहे हैं। अभी इसी पॉइंट में बैठा के और एक आर्क ड्रॉ कर रहा हूँ। देखिए ये भी यहाँ पे मैच नहीं कर रहे हैं। तो हम लोग जब general method use करके Pentagon ड्रा करते हैं तब ये छोटी सी प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए हम लोग को क्या करना है, ये जो बाइसेक्टिंग लाइन है ये सर्कल को इंटरसेक्ट किए यहाँ पे, इसी को एक पॉइंट मान के चलना होता है। तो अब एक नेमिंग कर लेते हैं, ये पॉइंट ए बी, ये पॉइंट सी, ये पॉइंट डी और ये पॉइंट ई। अभी जितने सारे पॉइंट मिला सबको मिलाते हुए लाइन ड्रा करके मैच करना है। तो पहले मैं पॉइंट बी और पॉइंट सी मैच कर रहा हूँ। अभी सी और डी, अभी डी ई, अभी ई ए और ए बी। ये five side pentagon general method use करके ड्रॉ हो चुका है। तो thank you friends, please subscribe my channel.